neet एग्जाम देने वाले कुछ बच्चे भी हमारे साथ हैं जिन्होंने काफ़ी मेहनत साल भर की, कई सालों से मेहनत कर रहे हैं, लेकिन आज वो जो रिजल्ट आया है उससे काफ़ी दुखी हैं। हम बात करते हैं उनसे। आपका नाम क्या है?
सक्षम नाम है मेरा।
सक्षम, कहाँ से एग्जाम दिया था आपने?
दिल्ली से एग्ज़ाम दिया था मैंने।
दिल्ली से। आपने क्या उम्मीद की थी इस बार?
मेरे सिक्स सेवेंटी वन मार्क्स थे। लास्ट ईयर इस पर चौबीस सौ रैंक थी, तो मैं तीन हज़ार ज़्यादा से ज़्यादा साढ़े तीन हज़ार रैंक समझ के चल रहा था।
हम्म।
तो मैंने कॉलेज भी देख लिया था उस हिसाब से, और रैंक का ही सीधा चौदह हज़ार। इसमें दिल्ली का तो कोई कॉलेज ही नहीं मिलेगा, बाहर जाना पड़ेगा। तो मेरे को दिल्ली में कॉलेज कम से कम चाहिए था, तो उसके लिए भी आठ नौ हज़ार रैंक चाहिए थे कम से कम।
तो इस बार आपको कितना मार्क्स मिले?
सिक्स सेवेंटी वन मार्क्स है मेरे।
671। तो ऐसे में लगता है कि कुछ नहीं मिल पाएगा, कोई सरकारी कॉलेज नहीं मिल पाएगा,
नहीं मिल जाएगा, बाहर मिलेगा, पर दिल्ली में नहीं मिल पाएगा।
दिल्ली में नहीं मिल पाएगा।
नहीं।
आपने क्या उम्मीद की थी इस नंबर की कि इससे ज़्यादा उम्मीद की थी?
नहीं। नहीं, रैंक इस इसकी उम्मीद को कोई कर ही नहीं सकता।
इससे रैंक की।
मतलब मुश्किल से मुश्किल तीन हज़ार, ज़्यादा से ज़्यादा चार हज़ार। क्योंकि कट ऑफ भी लोग कह रहे थे तीस पच्चीस मैक्सिमम जाएगा, इस बार पैंसठ पचास चला गया, पचास पचपन साठ इसके आसपास जाएगा कट ऑफ।
तो आपको लगता है कि अगर आप जिस तरह से बात कर रहे हैं कि अगर फ्री एंड फेयर आपको कहना है कि अगर एग्जाम हुआ होता तो आपको क्या उम्मीद थी अपने लिए?
तीन हज़ार रैंक आती, यही उम्मीद थी।
हम्म। और आपको कॉलेज अच्छा मिल जाता?
हाँ, सफदरजंग मिल जाता मेरे को, सफदरजंग या फिर आर एम एल। अब बाहर जाना पड़ेगा दिल्ली से अगर नहीं होता है कुछ तो।
अरे मिल। आपका नाम क्या है?
अब्दुल अहद।
अब्दुल, आ, आपकी इस बार रैंक कितनी है?
मेरी रैंक है सत्तावन हज़ार इस बार, जबकि आनी चाहिए थी मेरी अट्ठारह हज़ार से उन्नीस हज़ार रैंक आनी चाहिए थी इस बार। क्यों ये इतना बड़ा गैप आया है, तीस हज़ार का गैप ये कैसे आया है? या तो ग्रेस मार्क्स ज़्यादा बच्चों को दिए हैं, या फिर जो पटना एफ आई आर है उसमें लीक हुआ है पेपर, वो मास लेवल पे भी हुआ है, यानी ऑनलाइन उसे फैलाया गया होगा तभी। और गुजरात का भी केस है, लेकिन इस बा, इस बारे में NTA कहते हैं कि नहीं कोई कोई लीक नहीं हुआ है, ऐसा कैसे कह सकती हैं वो? एफ I R है।
कितने साल से आप तैयारी कर रहे थे?
मैंने ट्वेल्थ में तैयारी करी थी और एक ड्रॉप लिया था ट्वेल्थ के बाद, तो दो साल की तैयारी थी।
तो आपको उम्मीद थी कि जो आपका ये आ, इस बार का रिजल्ट है और बेहतर होना चाहिए था?
नहीं, मार्क्स जो आए हैं मेरे सिक्स ट्वेंटी वन आए हैं, तो इस पर रैंक अट्ठारह हज़ार आनी चाहिए थी, जो इससे मुझे अपना गवर्नमेंट कॉलेज मिल जाता आराम से। अट्ठारह हज़ार उन्नीस हज़ार रैंक आनी थी, मुझे गवर्नमेंट कॉलेज मिल जाता है। दिल्ली में नहीं मिलता, बट हाँ इंडिया में यूपी वगैरह या फिर इधर इस साइड में मिल जाता, आउट ऑफ दिल्ली। लेकिन इस बार क्या हुआ है कि इतनी इतना ज़्यादा इन्फ्लेशन कैसे आ गया, थर्टी थाउजेंड बच्चों का गैप कैसे आ गया?
और आपको ये समझ में आता है कि इस बार ग्रेस मार्क क्यों दिया गया, किस बिहाफ पे दिया गया?
जी जी, ये तो बता NTA वाले खुद ही नहीं बता पा रहे कि उन्होंने किस किस फॉर्मूले से ग्रेस मार्क्स दिए हैं। वो उन अपनी प्रेस कॉन्फ्रेंस, उनकी जो प्रेस कॉन्फ्रेंस हुई थी उसमें उन्होंने पूछा था, मीडिया वालों ने भी पूछा था कि सर किस फॉर्मूले पे दिया है, तो उन्होंने उन्होंने कुछ जवाब ही नहीं दिया उसका, उन्होंने, उनको फॉर्मूला ही नहीं पता उस चीज़ का, बता ही नहीं रहे वो उस चीज़ को, और वो कहते हैं कि वो ट्रांसपेरेंट है।
आपका, आपका, आपका नाम क्या है?
सर मेरा नाम अनुराग मिश्रा है। मेरे मार्क्स 655 आए और मेरी रैंक 25,071 है, जबकि मेरी रैंक जो एक्सपेक्टेड थी इस मार्क्स पर तकरीबन 6000 से 7000 के बीच में आनी चाहिए थी, यदि नॉर्मल जो ट्रेंड चल रहा था वही अगर फॉलो होता तो। तो सर जैसे कि अभी जो हमने प्रेस कॉन्फ्रेंस देखी उसमें जो NTA के जो वहाँ पर डीजी सर बैठे हुए थे, उनसे कुछ भी क्वेश्चन पूछे, उनका सिर्फ और सिर्फ एक जवाब था कि ये तो कमेटी तय करेगी, ये तो कमेटी तय करेगी। तो सबसे पहला सवाल है कि कमेटी में कौन है, कितनी बड़ी कमेटी है, क्या करेगी कमेटी, इस बात को आप क्लियरली क्यों नहीं बताते यदि आप ट्रांसपेरेंसी की बात करते हैं तो। और सर दूसरा सवाल ये बात करते हैं एग्जाम की इंटीग्रिटी मेंटेन करने की। सर सोशल मीडिया से लेकर के जितने भी न्यूज़ चैनल्स हैं, इवन आपका भी जो न्यूज़ चैनल है, सब जगह आपने कईयों कईयों केसेस रिपोर्ट कर दिए हैं जहां पर बच्चों के साथ गलत दुर्व्यवहार हुआ है। जो दुर्व्यवहार इन द सेंस, अगर कहीं पर पेपर लीक का मामला आया है, कहीं पर डमी कैंडिडेट बैठता है, या किसी सेंटर पर टीचर बैठ करके ओ एम आर सॉल्व करता है, जैसा गुजरात के गोधरा पंचानन महल में हुआ कि वहां पर जो है कि टीचर्स बच्चों का ओ एम आर भर रहे थे। तो सर इस तरीके के अगर कांड हो रहे हैं और इसके बाद भी NTA अपने नोटिस में ये स्टेट करता है कि एग्जाम की इंटीग्रिटी पूरी तरीके से मेंटेन रही है, कोई भी मिसकंडक्ट नहीं हुआ है, तो ये अपने आप में सर एक क्वेश्चन मार्क है। और यही प्रश्न मेरा जो है NTA से भी है।
आपने तैयारी की होगी, आपके ग्रुप में आपके बहुत से दोस्त ने से तैयारी होगी की होगी, क्या सभी संतुष्ट हैं? कोई?
सर मेरे एटलीस्ट 10 फ्रेंड्स हैं जिन्होंने सिक्स हंड्रेड ट्वेंटी से लेकर के 655 के बीच में स्कोर करा है और सभी के सभी आज घर पे बैठ करके रो रहे हैं। मतलब वो जब एक महीना जिस दौरान उन्होंने एग्ज़ाम दिया और अपने मार्क्स जोड़े और उसके बाद रिजल्ट आने वाले दिन तक वो लोग कॉलेज सर्च कर रहे थे कि उनके इस मार्क्स पर उनको क्या कॉलेज मिल सकता है, और अचानक से सर रिजल्ट जो है वोटिंग वाले दिन, वोट वोट का जिस दिन रिजल्ट आ रहा था उस दिन NTA का रिजल्ट आता है और सभी के सभी बच्चे एकदम से झटके में आ जाते हैं कि रैंक के साथ अचानक इतना बड़ा कैसे इन्फ्लेशन आ गया।
आपको लगता है कि ये जो सिस्टम है मार्क्स का, ये जो रिजल्ट देने का, ये चेकिंग का, ये चेंज होना चाहिए?
सर सबसे पहली चीज़ कि NTA ही चेंज होना चाहिए, मेरा तो कहना है। एटलीस्ट इससे पहले जब सीबीएसई था तो वो कम से कम पेपर में गड़बड़ी होने पर एडमिट कर करके और तुरंत जल्द से जल्द कार्रवाई लेता था ताकि बच्चे को ज़्यादा सफ़र ना करना पड़े। पर ये NTA अपनी गलती को मानने को ही तैयार नहीं है, तो इससे बड़ा मतलब कि गलत बच्चों के साथ क्या हो सकता है यदि NTA दोबारा 2025 में एग्ज़ाम करवाती है तो।
तो साफ है कि जो स्टूडेंट हैं वो भी काफ़ी निराश हैं और आप देखिए कि वो सुप्रीम कोर्ट तक चलकर आए हैं, इतनी गर्मी में चलकर आए हैं और इनकी उम्मीद है कि सुप्रीम कोर्ट इनकी मांग पर आ, कोई ना कोई आ, फैसला देगा जो कि इनका भविष्य जो आगे है वो सुरक्षित रह सके। वीडियो जर्नलिस्ट संजीव के साथ अखिलेश राय, Republic Bharat.